अगर नौकरी की बात करें राज में बच्चों का तो सारे बड़न सरकार के उपर आने दिखाई देता है लेकिन सरकार अभी जिस तरीके से हम लोगों ने सोचा है सबी को नौकरियां तो दे नहीं सकते हैं तो सेल्प इंप्लॉइमेंट कैसे जेनरेट हो इस पर हम लोग का व वो सरकारी नौकरी या प्राइवेट नौकरी में जाना चाहते हैं लेकिन जो प्राइवेट अब देखा जाए कि ग्रामिन छेत्र में किसान परिवार के जो बच्चे हैं वो नौकरी के तलास में जाते हैं तो सबसे पहले उनके प्रात्र मिक्ता होती थी हम मिलिटरी आर्म में निफ्ति की जो इस्थिति बनी पड़ी है वो किसे से छुपी नहीं है उस पर चर्चा नहीं करूंगा अब धोईस में उनको कितनी उसमें सफलता मिलेगी ये कहना बड़ा अभी मुश्किल है और जो थोड़े बच्चे ग्रामिन छेत के निकलते थे तो ये बैंक में जात सब्सक्राइब हो चुके हैं अब इसमें कहां इनको कितना मौका मिलेगा ये भी आने वाला समय में चुनाओती है कुल मिला कर अगर नौकरी की बात करे राज में बच्चों का तो सारे बड़न सरकार के उपर आने दिखाई देता है लेकिन सरकार अभी जिस तरीके से हम लोगों ने सोचा है सभी को नौकरिया तो दे नहीं सकते हैं तो सेल्प इंप्लॉयमेंट कैसे जेनरेट हो इस पर हम हम लोग का विसेस फोकस है और रूलर एकनोमिक ऐसे एक स्टार्ट अप में चेंज हो यह हम लोग का फोकस है और इस स्टेट का मैं समझता हूं कि अगर ग्रामीन इलाका हमारा जहां 80% लोग रहते हैं अगर उनको हम strongly established कर लेते हैं तो definitely है कि वह ग्रासरूट लेबल का आगे चलने में दिक्कत मुझे लगता है नहीं होगी चुकि सरकार जिसकी भी होती हो तो आम लोगों की चिंताएं करती है ग्रामीनों की किसानों की कमजोरी जो लोग संब्रांत लोग है वो तो निकल जाते हैं लेकिन जो पीशे रह जाते हैं उनके लिए काम करने क्या हो स जो आज के दिन में हमने इस्पोर्स पॉलिसी के मादम से बच्चों को जॉब में भी रिजरुशन देने का एक डिजियन ले रखा है, कई बच्चों को हम लोगों ने नौकरियां भी दिये, कई प्रुसकार भी दिये हैं, और बड़े पैमाने पर यहां पर बच्चे इस्पो महिला होकी टीम की जो संक्या है उसमें। तो ऐसे कई चीजें हैं, कई अभी स्पोर्स हम लोगों ने ग्रामी नस्तर तक हम लोगों ने प्लेग्राउंड बनाने का प्रुग्राम चला रखा हैं, ब्लॉक लेबल मेں, जीला लेबल में, कई जीलों में, एस्टोटर्प्स के हम लोगों ने स्टेडियम सेंक्षन किये हैं उनके लिए एक अलग पॉलिसी जो हॉस्टल के साथ उनके स्पोर्स को कैसे हम और एक्स्प्लोर कर पाएं मुझे लगता है कि हाँ सिक्षा की कमी होने के वज़ाद से बच्चे थोड़ा सा स्पोर्स पर ज्यादा आकरसित हुए ह जिससे यहाँ पर मुझे लगता है सुरू से ही बड़े पेमाने पर खेल में लोग आगे आये हैं और इसमें भी इन लोगों ने अपना नाम कमाया है तो निस्षी तरुप से इसमें सरकार को काम करनी चाहिए और बहतर करनी क्या होई सकता है और हमको लगता है कि स्पोर्स पर जो फोकस हम लोगों ने लिए रखा है उसमें आने वाला समय में डेफिनिटली हम लोग एक अच्छे जगा पर होंगे इसके अलावा हमारे यहां एक आरखंड लाइफ की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने क के लिए बाले के लाइक उताब है